हेलो जी, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत ही अच्छे से होंगे। और अभी सुबह का बज रहा है नौ और अभी हस्बैंड निकले हैं ऑफिस और ये उनका कपड़ा प्रेस होके आया था तो मैं इसको रखने के लिए लेके आई। और बच्चे चले गए हैं स्कूल और ये चले गए हैं ऑफिस। और आज का काम मेरा नौ बजे से स्टार्ट हो रहा है। उठने को तो वही छः बजे उठी गई थी और उठ के सारे काम वाम करके शांतनु देवा दोनों को छोड़ के आ गई और उसके बाद इनको भी नाश्ता पानी दे दिया, ये भी चले गए हैं। और अभी मेरी हाउस हेल्पर नहीं आई है तो आजकल थोड़ा सर्दियों में ना नौ पाँच पे नौ दस पे ऐसे आ रही है, उसके ऊपर है, कभी नौ बजे भी आ जाती है, उसका दोनों टाइम फिक्स है। तो यहाँ पे जब तक वो आ रही है तब तक ये सब चीज़ें ठीक कर लेते हैं। तो मैं इसी रूम में कपड़ा रखी थी, जैसे एक तौलिया रखी हूँ उसी में अगर धोबी को देती हूँ कपड़ा प्रेस होने के लिए। इनका कपड़ा ना घर पे नहीं हो पाता है तो इस वजह से। और यहाँ पे ये जूते वाला रेक जो है उसको ठीक की। और उसके बाद इधर आ गए थे ये साग वाले, तो मैं इनसे ही कटवा के ले लेती हूँ साग। और इनका साग एकदम साफ़ रहता है, गंदा बिल्कुल नहीं रहता है। तो कटने के बाद अच्छे से धुल जाता है। तो कटने के बाद कोई भी साग हो, चाहे पहले धोइए या बाद में धोइए, तीन चार बार तो धोना ही पड़ता है। तो इस वजह से ना इनका साग मैं दिखा रही थी, एकदम पालक वगैरह साफ़ रहता है, तो बस धो दो ना तो अच्छे से धुल जाता है। तो मैंने इनसे ले लिया साग, थोड़ा दस रुपये मार्केट से महंगा देते हैं, लेकिन कट करके ना अच्छे से दे देते हैं, तो इस वजह से ले लेती हूँ। और आजकल हरी हरी चीज़ें खाने में अच्छा लग रहा है, जैसे कि साग वगैरह हुआ तो इसलिए खा लेना चाहिए। और यहाँ पे जो है मैं बिस्तर वगैरह ठीक की। और सर्दियों में आजकल चादर वगैरह सही है, चिपकी रहती है, रोज़ का <laughs> उतना नहीं रहता, एक दिन बीच लगा लगा के ही झाड़ना पड़ता है निकाल के। तो यहाँ पे जो है मैं कपड़े भी डाल देती हूँ। और हवा चल रही है तो आज ठंडी भी है और धूप बहुत तेज़ हो रही है, पता नहीं अजीब सा मौसम हो रहा है, धूप बहुत तेज़ हो रहा है और घर में कमरे में ठंडी लग रही है। तो यहाँ पे जैसे नहाने जा रही थी तो मुझे याद आया कि ये कपड़े भी पड़े हैं तो कपड़े लगा देती हूँ। हाउस हेल्पर अपना काम कर रही है तो वो अपना करेगी, तब तक मैं नहा धो के आ गई। और नहाने के बाद यहाँ पे कर रही हूँ पूजा की तैयारी। तो मैं पीताम्बरी से धो लेती हूँ पीतल वाले बर्तन, एकदम चमक जाते हैं। तो थोड़ा सा लिक्विड लिया और पीताम्बरी ना लिया और उसके बाद जो है उसी से रगड़ के धो लिया बर्तन। और ये जो है मैं कर लूँगी अब भगवान जी की पूजा। और पूजा किए बिना तो फिर लगता है ना कि कुछ अधूरा अधूरा सा है, तो इस वजह से मैं नहा धो के पूजा पाठ कर लेती हूँ। और अभी जो है झाड़ू पोछा सब हो गया है, सारा काम हो गया। उसके बाद आ गया था घर से फ़ोन, तो थोड़ा बहुत बातें बातें की। उसके बाद थोड़ा सा बाहर दो मिनट के लिए बैठी धूप में। और अभी आ गई हूँ किचन में, आलू वगैरह आलू प्याज कट कर लिया है और बनाऊँगी कढ़ी। और उसके बाद जो है बना लूँगी, मतलब कढ़ी के साथ पकौड़े वाली कढ़ी बनाती हूँ, तो अभी कढ़ी फटाफट बना लेते हैं।
और कमरे में इतनी ठंडी लग रही है तो कि मैंने एक इनर पहना है, उसके बाद सूट पहना है, उसके बाद स्वेटर पहना है, इतना कपड़ा पहन लेती हूँ मैं, क्योंकि ठंडा तो देखिए लगता ही है। और सुबह के टाइम में जब शांतनु को छोड़ के जाती हूँ तब तो पूछिए मत, मैं पूरा कैप वगैरह सारी चीज़ें एकदम पहन के जाती हूँ, ताकि भैया अब ठंडी से बची रहूँगी तो सब चीज़ ठीक रहेगा। अगर मैं गड़बड़ हो जाती हूँ फिर पूरा मेरे घर का मतलब जितना रहता है काम सब गड़बड़ हो जाता है। जैसे आप लोगों को पता ही है कि सारी चीज़ें करनी पड़ती हैं मुझे ही, तो इस वजह से मैं चाहती हूँ कि मैं कभी बीमार ना पड़ूँ, ताकि मेरे बच्चे या मतलब इनको कभी दिक्कत ना हो। फिर दिक्कत हो जाती है अगर मुझे थोड़ी सी भी सर्दी जुकाम कुछ भी हो गया ना, फिर खाने पीने के लिए दिक्कत हो जाती है, तो इस वजह से मैं नहीं चाहती। तो चलिए बातें हो गई और यहाँ पे जो है बना लेते हैं कढ़ी। तो कढ़ी के लिए मैंने बेसन लिया है पकौड़े के लिए और थोड़ा सा जो नॉर्मल मसाला होता है वो डाल दूँगी। और इधर अदरक काट लेती हूँ, प्याज मैंने पहले ही कट कर लिया है और छः आलू ना गोल गोल से कट कर लिया है पकौड़ों के लिए। अच्छा मैं कढ़ी ना, कढ़ी में आलू वाले ही पकौड़े डालती हूँ। मेरे यहाँ ना मतलब सबको आलू वाले ही इनको पसंद है, तो इस वजह से। और कढ़ी बन जाती है तो फिर शाम की टेंशन ख़त्म हो गई। और सुबह में मैंने वही आलू को भुजिया पराठा दे दिया था इन लोगों को, तो आलू के भुजिया से फिर दोपहर का काम नहीं चलता है, तो इस वजह से यहाँ पे जो है अब बना लेते हैं फटाफट पकौड़े। और नए वाले आलू आ रहे हैं तो उन्हीं को छोटे छोटे थे तो अच्छे से मैंने गोल कट करके और ले लिया है। तो पकौड़ों बन, पकौड़े में वही नॉर्मल मसाले, हल्दी मिर्च और नमक डाल लिया है और ज़्यादा मिर्च मसाला नहीं डालती हूँ। तो यहाँ पे तल लेंगे पकौड़े। तो मैं यहाँ पे पकौड़े ना थोड़ा सा एक्स्ट्रा ही दो चार पीस करती हूँ, क्योंकि जैसे पकौड़े बनाओ ना, ऐसा ही ये चीज़ है पकौड़े वगैरह की मतलब खाने का मन कर जाता है। तो अगर ये लोग रहते हैं ना तो मैं सबके लिए थोड़ा बहुत बना देती हूँ, अगर ये लोग नहीं रहते तो फिर अपने लिए ही एक दो रख लेती हूँ और ख़ुद खाती हूँ। और देवा भी ना खाना जब खाएगा तो ले लेता है। तो यहाँ पे देखिए कितने अच्छे पकौड़े बन गए फटाफट से। और कड़ी पत्ता भी तोड़ के ले आई थी, कढ़ी बन रहा है तो कड़ी पत्ता तो चाहिए ही चाहिए। और यहाँ पे जो है मैं ऐसे ही बनाती हूँ, ऐसे नहीं कि घोल के, जैसे कई लोगों को देखी हूँ ना छाछ में घोल के और रख देते हैं कढ़ी, तो मैं ऐसे नहीं, मैं तड़का डाल के, मैं तड़का बाद में नहीं डालती। जैसे तड़का इसमें पकता है ना, हल्दी वगैरह जो तेल में पकता है तो कढ़ी ज़्यादा टेस्टी लगती है, मुझे ऐसे लगता है, बाकी सबकी अपनी अपनी सोच है। और उसके बाद दूसरा पक, दूसरी बार का मैंने डाला है और इधर जो है थोड़ा सा बेसन लिया और इसको फिर से घोल ली हूँ। और घोलने के बाद जो मेरे पास छाछ पड़ा था तो उसमें अब इसको मैंने मिक्स कर लिया और उसमें फिर पानी डाल लिया पूरा भर के। और इधर जो एक्स्ट्रा तेल था उसको मैं जो है निकाल लूँगी और थोड़े से तेल में अब डालूँगी इसमें थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा मेथी, थोड़ा सा सरसों, राई जिसको बोलते हैं वो भी डाल रही हूँ। और उसके बाद एक लाल मिर्च डाल रही हूँ, एक तेज़पत्ता डाल रही हूँ और थोड़ी सी हींग डाल रही हूँ। इतने का तड़का मैं लगाती हूँ।
और ये सच में कढ़ी टेस्टी बनती है और उसके बाद मैंने थोड़े से कढ़ी पत्ते डाल दिए और उसके बाद अदरक डाल दिया और लहसुन नहीं डालती क्योंकि इनको नहीं पसंद है। और उसके बाद प्याज डाल के और प्याज को अच्छे से भूनेंगे। जब गोल्डन ब्राउन हो जाएगा, प्याज जो है भुन जाएगा तो इसमें थोड़ी सी हल्दी डालेंगे। जो हल्दी इसमें डालते हैं ना तो कच्चापन दूर हो जाता है हल्दी का। और डायरेक्ट अगर मैं उसमें घोल में डाल के घोलूँ ना तो वो थोड़ा सा रहता है, कितना भी पकता है ना तो रह जाता है। लेकिन अगर हल्दी तेल में डालो तो अच्छा लगता है और कलर भी बहुत सुंदर आता है। तो यहाँ पे जो है मैंने घोल डाल दिया है और देखिए जीरे और उसका मेथी का सारा एकदम से ज़्यादा ही कढ़ी में थोड़ा पड़ता है तो अच्छा लगता है, देखने में भी अच्छा लगता है। तो यहाँ पे जो है कढ़ी अब एक घंटे पकेगी तो उसको जो है उबाल आने तक मैं बीच में चलाती रहूँगी, तब तक आटा भी गूँथ लूँगी तो बीच में चलता रहेगा। और कढ़ी का यही खास बात है कि इसको चलाना चाहिए, नहीं तो फट जाता है, फिर अलग हो जाती है ये कढ़ी। और बीच बीच में चलाते रहिए ना, छोड़िए मत उसको। तो मैं चलाने के बाद जब उबाल आता है तब नमक डालती हूँ तो कढ़ी मेरी फटती नहीं है, बिल्कुल भी अच्छी मतलब अच्छी रहती है। और छाछ जो है मेरा ठंडा ही था, फ्रिज में से ही निकाला था मैंने। तो जिस कढ़ी पकेगी तब तक मैं इधर जो कपड़े लाई थी ना उसको कर लूँगी तह। और गाना चल रहा है और गाना चलते चलते ना अगर काम ना करने का मन करे तो गाना चला लीजिए, तो गाना करते करते काम करना एकदम फटाफट आसानी से हो जाता है। और बहुत मतलब एनर्जी सी रहती है बॉडी में कि हाँ काम हो रहा है। अगर इधर गाना चलेगा तो तब फटाफट मैं कपड़े भी अपना तय कर लूँगी और कढ़ी तब तक पक जाएगी, तब तक देवा के लेने जाने का जैसे कि पौने एक बजे मैं जाती हूँ तो टाइम हो जाएगा। और आटा भी गूँथी हूँ तो देवा को लेके आऊँगी, उसके बाद जो है मैं फटाफट पराठे बना मतलब सॉरी रोटी बना लूँगी। और फिर शांतनु का ना जैसे देवा में और शांतनु में एक घंटे का अंतर अब हो गया है सर्दियों की वजह से। पहले तो दोनों का सेम था, लेके आती थी फिर भागती थी लेने के लिए शांतनु को तुरंत ही, लेकिन अभी टाइम रहता है तो देवा को चेंज वगैरह करके और देखिए मैं उसके बाद कपड़े तय करने के बाद कपड़े रखी हूँ और फिर चली गई हूँ देवा को लेने के लिए। और देवा को लेके आई हूँ तो यहाँ पे अब बना लूँगी रोटी, उसके कपड़े वगैरह चेंज कर दिया और देखिए वो उसको भूख लगी थी तो बिस्किट लिया है तो मैं बिस्किट फाड़ के दे रही थी। तो जब तक बिस्किट खाएगा तब तक मैं इधर फटाफट रोटी बना लूँगी। ज़्यादा तो नहीं बनानी है लेकिन जो भी बनानी है इसको बना लूँगी फटाफट। और ये तवा बड़ा है ना तो इस पर दो दो डाल के मैं जल्दी जल्दी बनाती हूँ, थोड़ा सा स्पीड से ना। इसमें तवा बड़ा है तो छोटा छोटा करके और रख लूँगी। और उसके बाद चली जाऊँगी शांतनु को लेने के लिए, उसको लेके आती हूँ तो खाना वगैरह खाता है, फिर आधा घंटा रेस्ट खुद की भी बॉडी को चाहिए होता है तो रेस्ट करते हैं। ऐसा नहीं है कि मैं लगी ही रहती हूँ, ऐसा नहीं है। तो फिर उसको थोड़ा सा खुद भी आराम करते हैं, बच्चों को भी बोलते हैं थोड़ा रेस्ट करो, फिर थोड़ा सा वो मोबाइल वगैरह देखते हैं दोनों। फिर यार आजकल तो देवा को थोड़ा सा गोदी में लेती हूँ, सो जाता है दोपहर के टाइम में। फिर शाम को उठते हैं तो कुछ दूध वगैरह देती हूँ, फिर शांतनु थोड़ी पढ़ाई करके चले जाते हैं ट्यूशन।
तो हम हाउस वाइफों का डेली का यही रहता है कि हाँ बच्चे को देखो, पति को देखो, तब तक इनके आने का टाइम हो जाता है, फिर चाय वाय दो, सब्जी उब्जी लाओ, बस टाइम निकल जाता है, फिर शाम का वही रूटीन स्टार्ट हो जाता है। तो यहाँ पे मेरी बात करते करते रोटियाँ बन गई और ये देखिए कढ़ी, और मैं लाल मिर्च ना पहले नहीं डाली, लाल मिर्च देखिए अभी बाद में डाली हूँ तो कलर कितना सुंदर हो गया ना। और देवा के लिए कढ़ी निकाल लेती हूँ, तब इसमें लाल मिर्च डालती हूँ, देवा फिर मिर्ची डाल देती हूँ तो नहीं खाता है, तो लाल मिर्ची पाउडर डाल के फिर एक मिनट पकाती हूँ, फिर पकौड़े डाल देती हूँ तो मेरी कढ़ी तैयार हो जाती है। और यहाँ पे मुझे लग गई थी प्यास तो मैं लेके पानी आ गई। और उसके बाद एक ये कुछ कोरियर मंगाई थी, इयरिंग है तो ये मंगाई थी, तो मैंने कहा कि चलो इसको भी खोल के देख लेते हैं। तो अभी मैंने उसको पैसा दिया, वो लेके गया और इधर मैं इसको खोल के देख रही हूँ। और आप लोग भी बताइएगा कि इयरिंग कैसी लगी है, मुझे तो बहुत अच्छी लगी थी तो मैंने मंगा लिया था कि मतलब आदमी यही आजकल शादी वादी लगन वगन का दिन चल रहा है इस वजह से। तो यहाँ पे जो है मेरी मतलब इस डब्बे में आई थी इयरिंग और देखिए मुझे बहुत सुंदर लगी। पैकिंग ना अच्छा आता है मंगवाने पे, तो ऑनलाइन मैं मंगवाई हूँ ये देखिए, और बहुत सुंदर लगा। ये पिंक और क्रीम कलर में है, मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा। ऐसे टाइप से है, मैं झुमके टाइप से पहनती हूँ लेकिन मुझे ये अच्छा लगा। तो मैं देख रही थी कि उसका टप्स कहीं नीचे तो कान से नहीं आएगा, तो बहुत अच्छा है। और चलिए इसी के साथ वीडियो की एंडिंग भी करते हैं। पसंद आई हो तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करिए। अब मैं जा रही हूँ शांतनु को लेने के लिए। और इसमें जो ये पन्नी आती है ना, जो वो गोल गोल से बने होते हैं, इसको बजाने में बड़ा मज़ा आता है, तो मैं बैठ के।